रजवार भित्ति चित्रकला सबसे पुरानी चित्रकला है। प्रागैतिहासिक युग के ऐतिहासिक रिकॉर्ड में पहले मिट्टी के बर्तन बनाए जाते थे। कुछ समय बाद लोग मिट्टी का इस्तेमाल दीवारों पर अनेक प्रकार के सजावटी चित्र बनाने के लिए करते थे। समय के साथ ये कला गुम हो रही थी। रायपुर की प्रतिमा डहरवाल ने इसे नई पहचान देने की पहल की है। प्रतिमा डहरवाल को रजवार भित्ति चित्रकला को बढ़ावा देने के लिए 2019 में राज्यपाल ने सम्मानित भी किया। देखिए खास रिपोर्ट Bansal News संवाददाता दामिनी बंजारे के साथ।
कला में हृदय की भाषा छुपी होती है, इसलिए तस्वीरों को भी देखकर खुशी होती है। ठीक उसी प्रकार मिट्टी से बनी एक ऐसी कलाकृति जो कि रजवार कहा जाता है इसका नाम, जो कि एक तरह से अंबिकापुर से इसकी शुरुआत हुई थी और आज रायपुर में भी लोगों को नया रोजगार इससे मिल रहा है। हमारे साथ है मैडम, हम उन्हीं से जानते हैं कि इसकी शुरुआत कैसी हुई थी और इसका नाम कैसे पड़ा। आ, मैम, जैसे रजवार आपने बोला था तो इसका नाम कैसे पड़ा और ये क्या चीज़ है एक्चुअल?
ये रजवार भित्ति चित्र है, ये अंबिकापुर का ट्राइबल आर्ट्स है और इसको जो है मतलब सोनाबाई रजवारे ने इसको सबसे पहले शुरुआत किया था। जैसे गांव में रहता है कि हर पंद्रह दिन में दस एक महीने में पुताई करते हैं, साफ सफाई करते हैं, तो उन्होंने सबसे पहले गोबर और मिट्टी मिला के जैसे दीवार पे फूल बनाया, फिर तोता बनाया, बंदर बनाया, फिर उन्होंने क्या किया कि उसको पैर रंगने वाले कलर से जो है महाउर से उसका कलरिंग करना, हरे रंग से करना, ऐसे करके सजाना बनाना वो करती रहीं। इसका वैसे मेन प्रोसेस पहले जो था कि बड़े बोर्ड जो बनाते हैं तो नीचे पहले डिज़ाइन ड्रा करने के बाद नारियल भुज की रस्सी लगाते हैं और उसके ऊपर फिर मिट्टी से उसको हाफ इंच खीले से उसको मतलब फिक्स करते हैं, उसके ऊपर मिट्टी लगाते हैं।
जैसे मैं अभी देख रही हूँ आपके हाथ में भी एक पेंटिंग है, उसमें क्या दर्शाना चाह रहे हैं आप?
हाँ, ये पेंटिंग जो है मेरा, इसमें ये पंडवानी मतलब Chattisgarh का जो आर्ट है, पंडवानी ग्रुप तीजन बाई है और उनके सारे जो वो हैं, और ये द्रौपदी चीरहरण का सीन मैंने इसमें डाला है क्योंकि तीजन बाई अक्सर महाभारत या रामायण का ही वर्णन करती हैं, तो इसलिए मैंने इसमें द्रौपदी चीरहरण का सीन डाला है। अमरकंटक ट्राइबल यूनिवर्सिटी में मेरी बहुत सारी पेंटिंग तीन चार साल से जा रही हैं, इतने बड़े साइज की वहाँ पे कई सारी पेंटिंग्स गई हैं। और नारायणपुर में एग्रीकल्चर कॉलेज में भी मेरी पेंटिंग्स गई हैं, तो ऑर्डर के बेस पे पेंटिंग बनती रहे।
जैसे कि आप लोग ये पूरा पेंटिंग बनाते होंगे तो आपके यहाँ कितने बच्चे हैं जो अब तक सीखे हैं इस काम?
हमारे पास सबसे पहले तो हमें हैंडीक्राफ्ट बोर्ड से मतलब मिला था ट्रेनिंग देने का, उसमें पहले बीस बच्चे सीखे, फिर धीरे धीरे जो है कम से कम नहीं तो अभी तक मैं सैकड़ों बच्चों को सिखा चुकी। और टाटा में, जमशेदपुर में टाटा में जो है वहाँ ट्राइबल मतलब फेयर लगता है, वो जो कि बिरसा मुंडा के उसमें मनाया जाता है, तो वहाँ ऑल इंडिया से मतलब सारे ट्राइबल्स आते हैं और फॉरेन से भी आते हैं, जैसे Indonesia, Sri Lanka, South Africa, Zimbabwe, सब जगह से। तो वहाँ भी हमने मतलब हमको वहाँ पे एक स्पेशली चांस दिया गया था, तो वहाँ भी हमने कम से कम पचासों बच्चों को ट्रेनिंग दिया था।
जैसे कि आप देख सकते हैं कि अब के बच्चे जो हैं वो अब मिट्टी के जो कलाकार आते थे पहले के समय में, एक तरह से मिट्टी से जो आकृतियाँ बनती थी वो एक तरह से विलुप्त होती जा रही थी, वो आज एक बोर्ड के माध्यम से सभी के घरों में दिखने को तैयार है। कैमरामैन योगेश के साथ दामिनी बंजारे, Bansal News, रायपुर।